हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 7th की worksheet number 15, जो कि टेंथ ऑफ सितंबर 2021 की WORKSHEET है और आज का सब्जेक्ट है बेटा Social Science और आज का टॉपिक है Equality. देखो यहाँ पे हमें एक पिक्चर दिखा रखी है, शायद आप सभी पहचानते होंगे इन्हें। ये पिक्चर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की और यहाँ पे इनके द्वारा कही गई कुछ लाइंस को लिखा हुआ है। तो चलिए हम समझते हैं कि इन लाइंस में क्या बता रखा है। It is disgraceful to live at the cost of one's self respect. Self respect is the most vital factor in life. Without it man is a cipher. To live worthily with self respect one has to overcome difficulties. तो लाइफ में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ डॉक्टर B R, B R Ambedkar ji ने बता रखी है सेल्फ रिस्पेक्ट को। बिना सेल्फ रिस्पेक्ट का इंसान ज़िंदा तो है पर उसकी लाइफ में हम कह नहीं सकते कुछ अच्छी चीज़ है। और हमेशा इंसान को अपनी डिफ़िकल्टीज़ को ओवरकम करना चाहिए और लाइफ में सेल्फ रिस्पेक्ट को सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी प्रायोरिटी देनी चाहिए। It is out of hard and ceaseless struggle alone that one derives strength, confidence and recognition. तो हमें बहुत ही हार्ड वर्क के बाद, बहुत सारे स्ट्रगल के बाद हमें रिकग्निशन मिलती है और हमें हमें हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि हम हार्ड वर्क करते रहें, जिससे हमें स्ट्रेंथ मिलती है, कॉन्फिडेंस मिलता है एंड हमें रिकग्निशन मिलता है। Man is mortal, everyone has to die some day और दी अदर। तो मैन एक मोर्टल, मैन मोर्टल होता है और मोर्टल का मतलब होता है कि कभी ना कभी तो इंसान, इस इंसान को ख़त्म होना ही है। तो हर एक की जन्म हुआ है तो मृत्यु होती ही है। But one must resolve to lay down one's life in enriching the noble ideals of self respect and in bettering one's human life. तो हमें हमेशा ये कोशिश करनी चाहिए कि हम सेल्फ रिस्पेक्टफुल लाइफ जिएं, सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ जिएं और अपनी लाइफ को और ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश करते रहें। Nothing is more disgraceful for a brave man than to live life devoid of self respect. किसी भी ब्रेव इंसान के लिए इससे बुरी बात नहीं हो सकती कि वो अपनी लाइफ को सेल्फ रिस्पेक्ट के बिना जिए। अब देखो ये सारी बातें कही हैं doctor B R, B R Ambedkar ji ने। इसका मतलब ये अपनी लाइफ में सेल्फ रिस्पेक्ट को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते रहे हैं। अब इसके बाद देखो कहाँ है some provisions of Indian constitution to ensure equality. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ही बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस हैं यानी लॉज हैं जो Equality को प्रमोट करते हैं, उसको बढ़ावा देते हैं। जैसे कि पहला है every person is equal before law, यानी कानून के सामने हर एक इंसान इक्वल है, कोई अमीर गरीब छोटा बड़ा नहीं है। सेकंड है no person can be discriminated on the basis of their religion, Caste, race, place of birth and gender. यानी किसी भी पर्सन के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव का व्यवहार आप नहीं कर सकते हैं इस बेसिस पे कि वो किसी एक विशेष रिलीजन का है, कास्ट का है, रेस का है या किसी जेंडर का है या उसका प्लेस ऑफ बर्थ हमसे थोड़ा डिफरेंट है, अलग है। इस बेसिस पे हम डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव नहीं करेंगे। तीसरा है यहाँ पे थर्ड पॉइंट है, थर्ड प्रोविज़न है कि every person has the access of public place, यानी कोई भी पब्लिक प्लेस है उस पे जाने का हर किसी का अधिकार है। ऐसा नहीं है, देखो आज के बहुत पहले की अगर हम बात करें तो एक ऐसा समय था जब बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीज़ों को यूज़ करने की मनाही थी, जैसे कि बहुत सारे लोग कुओं से पानी नहीं ले सकते थे, पार्क में नहीं जा सकते थे, बहुत सारे ऐसी प्लेसेस थे, टेम्पल्स में नहीं एंट्री ले सकते थे, तो वो सब चीज़ें अब बंद कर दी गई हैं। एंड फोर्थ है अनटचेबिलिटी हैज़ बीन एबॉलिश्ड, यानी जो छुआछूत का जो एक समस्या थी उसको भी अब एबॉलिश कर दिया गया है, यानी कि ख़त्म कर दिया गया है। और अब के समय में अगर कोई अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस करता है तो उसे पनिश किया जाएगा। The two ways in which the government has tried to implement the equality that is guaranteed in the constitution is first through laws and second through government programs or schemes to help disadvantaged communities. तो देखो गवर्नमेंट ने टाइम टू टाइम हमेशा ये कोशिश करी है कि हमारे जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में गारंटी दी गई है Equality की, तो गवर्नमेंट भी Equality को प्रमोट करती है। कैसे? फर्स्ट है लॉज के थ्रू एंड सेकंड है ऐसे कुछ प्रोग्राम्स एंड स्कीम्स बनाई जाती हैं जिससे कि जो डिसएडवांटेज्ड कम्युनिटीज़ हैं उनको बेटर पोजीशन सोसाइटी में मिल सके, इसके लिए ये स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं। There are several laws in India that protect every person's right to be treated equally. In addition to laws, the government has also set up several schemes to improve the lives of communities and individuals who have been treated unequally for several centuries. तो हमने देखा है कि गवर्नमेंट ने, देखो जो हमारे लॉज हैं कॉन्स्टिट्यूशन में उसको तो इम्प्लीमेंट करना ही करना है, इसके अलावा ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम चलाए जाते हैं गवर्नमेंट के द्वारा जिससे कि Equality का प्रमोशन होता है। जैसे कि एक इसमें से एग्जाम्पल है, अ, जो रिजर्वेशन सिस्टम है, ये इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड है कि जो डिसएडवांटेज कम्युनिटी है उसको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ दी जाए जिससे वो बेहतर बन सकें। These schemes are to ensure greater opportunities for people who had not have this in the past. यानी उन लोगों को ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जाती हैं इन स्कीम्स एंड प्रोग्राम के थ्रू।
इसके बाद देखो एक प्रोग्राम की बात हो रही है जो कि है mid day meal. This refers to the program introduced in all government elementary schools to provide children with cooked lunch. तो आपने अपने स्कूल्स में भी देखा होगा कि लंच टाइम में प्राइमरी के बच्चों को, अम, खाना दिया जाता है। फर्स्ट क्लास से लेकर फिफ्थ क्लास के बच्चों को खाना दिया जाता है। इसी स्कीम का नाम है मिड डे मील और ये सबसे पहले तमिलनाडु में स्टार्ट की गई थी। पर 2001 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसको सभी स्टेट्स में इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए और छः महीने के अंदर अंदर इसको इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए। This program has had many positive effects और इसके बाद, इसके इम्प्लीमेंटेशन के बाद इस प्रोग्राम के बहुत सारे पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स नज़र आए हमारी सोसाइटी में। इस क्या क्या है इसमें शामिल? तो these include the fact that more poor children have begun enrolling and regularly attending school. तो देखो पहले स्कूल में बच्चे कम आते थे, आते भी थे तो मिड, अ, बीच में खाना खाने के लिए घर जाते थे तो वापस आते ही नहीं थे। तो इन सब की समस्या मिड डे मील के थ्रू सॉल्व की गई है कि अब बच्चे ज़्यादा स्कूल में आते हैं और वो स्कूल में ही रहते हैं, लंच टाइम में घर नहीं जाते हैं और इस तरीके से हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है और लोगों तक एजुकेशन की जो एक्सेस है वो ज़्यादा बेहतर हो रही है। ठीक है। This program has also helped reduced caste prejudices. तो जाति को लेकर जो भेदभाव किया जाता है, अलगाववाद है हमारी सोसाइटी में कि ये पर्सन तो इस कास्ट का है, वो पर्सन उस कास्ट का है, तो जो ये, अ, डिफरेंसेस है हमारी सोसाइटी में उनको रिड्यूस करने के लिए, उसको कम करने में भी इस प्रोग्राम ने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, क्योंकि यहाँ इस प्रोग्राम के थ्रू सभी बच्चे एक साथ बैठ के खाना खाते हैं, तो यहाँ पे जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको कम करने में भी इसने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। इसके बाद देखो, even though persons are aware that discrimination is against the law, they continue to treat people unequally on the basis of their caste, religion, race, differently abled, economic status and gender. तो हम सब जानते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन इलीगल है, अगेंस्ट है लॉ के, पर फिर भी कुछ लोग हैं जो इसको प्रैक्टिस करते हैं। It is only when people begin to believe that no one is inferior and that every person deserves to be treated with dignity that present attitudes can change. तो देखो, सबसे पहले तो हमें अपने बिहेवियर में चेंज लाना होगा। ऐसा नहीं है कि कोई इंसान सुपीरियर है, कोई इंसान इन्फीरियर है। अगर हम सबको इक्वल मानने लग जाएँगे तो ये जो प्रॉब्लम है अपने आप ही सॉल्व हो जाएगी। हमें हर किसी को, अ, रिस्पेक्ट देनी चाहिए और इसी तरीके से सोसाइटी में हर एक इंसान को दूसरे इंसान के साथ बिहेव करना चाहिए। Establishing equality is in a democratic society is a continuous struggle in which individuals as well as various communities has, to cooperate. देखो हमारे जो सिस्टम है या सोसाइटी हम कहें तो एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी है, यहाँ पे बहुत सारे कास्ट एंड रिलीजन के लोग हैं, तो उनके बीच में एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट होना ज़रूरी है। कोऑपरेट अगर वो एक दूसरे से करते हैं तभी हमारी सोसाइटी में Equality लाई जा सकती है, ठीक है, अदरवाइज़ ये स्ट्रगल तगड़ा चलता रहेगा। अब इसके बेसिस पे हमें कुछ क्वेश्चन के आंसर लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर वन है mention some provisions of Indian constitution to ensure equality. तो Equality को प्रमोट करने वाले प्रोविजंस जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में दिए हुए हैं वो हमें यहाँ पे लिखने हैं। तो देखो यहाँ पे इन्होंने ये मेंशन कर ही रखा है, तो क्वेश्चन नंबर वन यहाँ से पूरा यहाँ तक आ जाएगा, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर, ठीक है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक आप सारे प्रोविजंस को मेंशन कर देंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें हमें पूछा है how does mid day meal help to reduce equal help to ensure equality, describe. तो मिड डे मील ने हमारी सोसाइटी में Equality को किस तरीके से इंश्योर किया है ये हमें बताना है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर हम क्या लिखेंगे। तो देखिए इसका आंसर आ जाएगा the programme has helped in reducing caste based prejudices. तो जो हमारी सोसाइटी में कास्ट बेस्ड प्रीजुडिसेस होते हैं, डिफरेंसेस होते हैं, उसको कम करने में इस प्रोग्राम ने काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया है अपना, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं question number third. Third question में हमसे पूछा है suggest some measures to ensure equality in society. तो अगर हमें अपनी सोसाइटी में Equality को प्रमोट करना है तो हम क्या-क्या तरीके अपना सकते हैं वो बताना है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं हम। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे सम मेजर्स आर, यानी कुछ जो उपाय हम अपना सकते हैं वो हैं। फर्स्ट है थ्रू लॉज, यानी नियम कानून बनाकर, और इनमें से बहुत सारे नियम कानून तो ऑलरेडी बने हुए हैं। सेकंड है थ्रू गवर्नमेंट प्रोग्राम्स और स्कीम्स, यानी गवर्नमेंट भी अलग-अलग प्रोग्राम्स एंड स्कीम के थ्रू Equality को प्रमोट करती है और करना चाहिए। एंड थर्ड है बाय एजुकेटिंग पीपल, तो लोगों को एजुकेट करके, उन्हें अवेयर करके भी हम Equality को प्रमोट कर सकते हैं। तो बेटा ये थी आज की हमारी Social Science की worksheet. आई होप आपको ये worksheet अच्छे से समझ में आ गई होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.